अस्सलाम वालेकुम। मज़ेदार से snacks बनाने के लिए सबसे पहले आपने लेनी है एक कप सूजी। बहुत कम चीज़ों के साथ बड़े मज़ेदार से snacks बनने वाले हैं और एक अंडा हम इसमें शामिल करेंगे। अंडा मिक्स करेंगे चम्मच से। जब सूजी के साथ अंडा अच्छे से मिक्स हो जाए, फिर हम इसमें डालेंगे बाकी की चीज़ें, जिसमें शामिल है सूखा खुश्क दूध। ये आपने लेना है तकरीबन आधा कप या दो टेबलस्पून के बराबर। साथ में इसके जाएगी पिसी हुई चीनी। ये आपने थ्री टेबलस्पून के बराबर लेनी है। चीनी ऐड करनी है आपने ज़्यादातर बारीक और पिसी हुई। आपने वैसे मोटी चीनी का इस्तेमाल इसमें बिल्कुल भी नहीं करना, वरना इसको मिक्स करने में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो जाएगी। ये तमाम चीज़ें पहले आपने इस तरह से स्पून की मदद से मिक्स कर लेनी है। उसके बाद जितना पानी आपको रिक्वायर्ड हो उसकी मदद से आपने बस थोड़ा सा पानी लेना है, तकरीबन एक से दो टेबलस्पून के बराबर। अब आपने इसको अच्छे से आटे की तरह गूंद लेना है और इस सिचुएशन में तकरीबन 10 से 15 मिनट फ्रिज में रखना है। फ्रिज में रखने के बाद हाथों को आपने ऑयली कर लेना है और साथ में इस तरीके से छोटे छोटे से पेड़े बनाकर आपने नाइफ़ की मदद से इस पे थोड़े से डिज़ाइन बनाने हैं। बिल्कुल इस तरह से आप किसी भी शेप में किसी भी तरीके से बना सकते हैं, लेकिन इस तरह ज़्यादा खूबसूरत लगेंगे। ये देखें, ये माशाल्लाह कितनी खूबसूरत सी जाली नुमा ये बिस्किट्स तैयार हो गए हैं। अब हम इसको करेंगे फ्राई। ऑयल आपने बहुत ज़्यादा हीटअप नहीं करना, ज़्यादा गर्म नहीं करना, बल्कि स्लो आंच पर इसको बनाना है ताकि अंदर से भी बहुत अच्छे से फ्राई हो जाए। जब एक साइड से इस पर लाइट गोल्डन कलर आ जाए, फिर आपने इसकी साइड चेंज करनी है बिल्कुल इस तरह से। ये देखें कितना खूबसूरत सा लाइट ब्राउन कलर माशाल्लाह आ चुका है। अब हम इसको कर लेते हैं डिश आउट और बाकी के तमाम बिस्किट्स भी हमने इसी तरह फ्राई कर लेने हैं। ये रेसिपी बहुत इजी और बच्चों को बहुत पसंद आने वाली है, इसलिए आपने ट्राई ज़रूर करनी है और मुझे फ़ीडबैक में ज़रूर बताना है कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। घर में ही मौजूद चीज़ों को अगर हम कुछ डिफरेंट अंदाज से बनाएं तो वो यकीनन ज़्यादा मज़ेदार और लोगों को ज़्यादा अच्छी लगती है। ऐसी ही और मज़ेदार और आसान recipes देखने के लिए मेरे चैनल का विज़िट ज़रूर करें और चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। ऐसी ही और मज़ेदार recipes के साथ फिर मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़।